Good evening friends, welcome to another session of Share Academy. Lessons चल रहे हैं इजी लेसन फाइव मिनट्स की लर्निंग, और आज जो हम टॉपिक लेकर आए हैं आपके लिए बेहद ख़ास PROFIT/LOSS स्टेटमेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और आमतौर पर जिसे रिटेल investors बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देता, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर आमतौर पर बैलेंस शीट या PROFIT/LOSS स्टेटमेंट देखना ही नहीं चाहते। उन्हें सिर्फ एक कंपनी चाहिए जो सही रेट पर उन्हें कोई भी बता दे उनके कानों में आकर, उन्हें बहुत मेहनत नहीं करनी। और अगर आप किसी भी कंपनी का PROFIT/LOSS स्टेटमेंट नहीं देखते हैं तो ये समझ लीजिए कि आप किसी भी कंपनी को आंख बंद करके चूज़ कर रहे हैं। और आंख बंद करके किसी भी कंपनी को चूज़ करने का मतलब, अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो आपको अच्छी कंपनी मिलेगी, अगर आपकी किस्मत ख़राब है, जो आमतौर पर रिटेलर्स की होती ही है market के अंदर, तो आपको वैसी ही कचरा कंपनी मिलेगी। इसलिए बेहद ज़रूरी चीज़ PROFIT/LOSS स्टेटमेंट किसी भी कंपनी का देखे बिना कंपनी को गलती से भी बाय मत कीजिए। अब इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलेगी आपको PROFIT/LOSS स्टेटमेंट की? ये हर जगह अवेलेबल है। bse की साइट पर चले जाइए, स्क्रीनर्स डॉट कॉम पे चले जाइए, नहीं तो मनी कंट्रोल पे। हम सीधे मनी कंट्रोल का इस्तेमाल करेंगे। और सबसे मज़ेदार चीज़ क्या है, देखने में आपको ये लगेगा ये इतना बड़ा स्टेटमेंट ये कौन पढ़ेगा और इसके अंदर क्या जानकारी है, ये तो भूल भुलैया है। आराम से बैठिए, इस पूरे PROFIT/LOSS स्टेटमेंट में आपको सब कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कुछ खास चीज़ें जो बेहद ज़रूरी हैं। जैसे कि किसी भी PROFIT/LOSS स्टेटमेंट में कोई कंपनी अपना धंधा साल दर साल कितना बढ़ा रही है। मिसाल के लिए आप सोचिए कि अगर एक आदमी अपनी एक दुकान खोलता है और पहले साल वो सौ किताबें बेचता है, अगले साल भी सौ ही किताबें बेचे, उसके अगले साल भी सौ ही किताबें बेचे, तो क्या वो आदमी कभी अपनी ज़िंदगी में बड़ी दुकान कर पाएगा? आंसर है नहीं। क्यों? धंधा ही नहीं बढ़ रहा है। PROFIT/LOSS स्टेटमेंट में ये चीज़ होती है कंपनी के सबसे ऊपरी स्तरों पर, जहां पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। सबसे पहला, साल दर साल का PROFIT/LOSS स्टेटमेंट हमेशा देखना है, क्वार्टर एंड क्वार्टर का नहीं। क्यों? एक क्वार्टर में कंपनी इतनी तेज़ी से ग्रो नहीं करती, इसलिए कंपनी को बढ़ने के लिए समय दीजिए। साल दर साल का PROFIT/LOSS स्टेटमेंट देखिए। दूसरा, कंपनी अपना धंधा बढ़ा पा रही है या नहीं, ये आपको कहां से पता चलता है? सबसे top वाली जगह से। अब इसमें क्या हमको सब कुछ देखना पड़ेगा? नहीं। सत्तर हजार करोड़ का धंधा था पहले साल, अगले साल सतहत्तर हजार करोड़ का, अगले साल इक्यासी हजार करोड़ का, अगले साल नब्बे हजार करोड़ का और अगले साल सत्तानवे हजार करोड़ का। यानी इस कंपनी का धंधा साल दर साल बढ़ रहा है। ये एक अच्छी चीज़ है। दूसरी चीज़ जो आपको PROFIT/LOSS स्टेटमेंट में ध्यान देनी चाहिए वो है अदर इनकम। ये ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब अभी हम यहाँ सब कुछ कवर नहीं करेंगे, इनके लिए हम सेपरेट पाँच मिनट के छोटे-छोटे वीडियोस आपको देंगे। हम आपको ये बता रहे हैं कि PROFIT/LOSS स्टेटमेंट में से आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए। तो सबसे पहला रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, या जिसको हम बिल्कुल देसी भाषा में कहेंगे धंधा, कंपनी अपना धंधा कितनी तेजी से बढ़ा रही है, इसको कहते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। ये इतनी कठिन बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक। दूसरी चीज़ है अदर इनकम, ये ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये हमेशा कम होना चाहिए। तीसरी और इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको मिलता है profit, यानी शुद्ध मुनाफा जो कंपनी अपनी जेब में रख के ले जा रही है। क्यों?
कोई आदमी किसी भी कंपनी को क्यों खरीदेगा अगर वो कंपनी profit ही नहीं कर पा रही अपने धंधे से? अगर धंधे में कोई मुनाफा नहीं हो रहा है तो कोई आदमी उस धंधे में पैसा क्यों लगाएगा? इसलिए PROFIT/LOSS स्टेटमेंट में जो तीसरी चीज़ आपको देखनी चाहिए वो है कंपनी का बॉटम लाइन, या हम जिसे कहते हैं शुद्ध मुनाफा, घर ले जाने वाला मुनाफा, या अपनी जेब में जो कंपनी मुनाफा रखती है वो, ये शुद्ध मुनाफा कंपनी का साल दर साल की गति से लगातार बढ़ते रहना चाहिए। इन तीन चीज़ों के अलावा आप चाहे तो हज़ार चीज़ें देख सकते हैं इसी PROFIT/LOSS स्टेटमेंट में, बट इन सब की इतनी ज़रूरत नहीं होती। सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है कंपनी का धंधा साल दर साल बढ़ रहा है या नहीं, अदर इनकम्स कंपनी की बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और तीसरा कंपनी का शुद्ध मुनाफा, कितना कंपनी शुद्ध मुनाफा अपने घर लेके जा रही है। ध्यान रखिए, अगर आप किसी भी कंपनी का PROFIT/LOSS स्टेटमेंट देखे बिना कंपनी को खरीद रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप कंपनी के बारे में कुछ नहीं जानते। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे आप अरेंज मैरिज करते हैं, और अरेंज मैरिज करने के बाद सब कुछ आपकी किस्मत पर डिपेंड करता है। तो हम में से ज़्यादातर की किस्मत अरेंज मैरिज के हिसाब से कैसी रही है ये पता है, और रिटेल जितने भी हैं रिटेलर्स, उन सब की किस्मत चाहे वो मैरिज का सेंस हो और चाहे वो market का सेंस हो, एक ही जैसी रहती है। सो हमेशा ध्यान रखिए, नेक्स्ट टाइम से किसी भी कंपनी को अगर आपको खरीदना या बेचना है, और खरीदते समय सबसे ज़्यादा, तो जब तक आप उस कंपनी का PROFIT/LOSS स्टेटमेंट ना देख लें, कंपनी बाई नहीं करनी है। और इसमें भी क्या देखना है, कंपनी का धंधा लगातार साल दर साल बढ़ते रहना चाहिए, अदर इनकम ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और कंपनी का शुद्ध मुनाफा साल दर साल की गति से बढ़ते रहना चाहिए। जैसे जैसे सेशंस आगे बढ़ेंगे हम इन जानकारियों को थोड़ा सा और इन डेप्थ, थोड़ा सा और बढ़ाकर पेश करेंगे। अभी सिर्फ और सिर्फ बेसिक ले रहे हैं। Thank you very much.